हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइब आप मत्या हुआ बवाल है कौन करेगा अपना वादों को भाई पूरा बताएगा मध्यपूरा भाईया जिला मध्यपूरा नवस्कार स्वागत है आपका एबिपी न्यूज में आपके साथ मैं हूँ अखिलेश आनन और ये देखिए मध्यपूरा की जनता किसका दर उत्साम है जरायन का अकपर उत्सा देखने तालिया हो जाए हर तरफ से हाथ हिलाते हूँए ये लोग अभिवादन कर रहे हैं तो मध्यपूरा से वार पलट बार की हम शुरुआत करने वाले हैं जनता के सबाल होंगे उनके नेता मौजूद हैं उनसे हम हिसाब लेंगे लेकिन पहले मैं आपको एक रिपोर्ट दिखाना चाहता हूँ कि बिहार की सियासत में आज किस तरीके से सियासी वार पलट बार हुआ है किस तरीके से एक दूसरे पर जम कर आरोप लगाए गया है चाहे पार्टी कोई भी हो एक रिपोर्ट देखिए उनका निधन अस्पिताल में दो यह तिन निन पहले हो चुका था लेकिन पमाचार उनका निधन का प्रकासित नहीं होने दिया यह वो जुबानी जंग है जिसे सुनकर बिहार ही नहीं पूरा देश है बिहार में विधानसवा चुनाव के दूसरे दौर से ठीक पहले जीतरन राम मांजी ने चिराग पासवान को ऐसे चक्रवीव में घेरने की कोशिश की जिस से चिराग तिल मिला गए मांजी का आरोप है कि राम बिलास पासवान का निधन पहले ही हो गया था उसकी सूचना तीन दिन बाद सामने आई मांजी की पार्टी के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने इसे लेकर पीम नरेंदर मोधी को चिथी भी लिकी है और इस मामले की नियाईक जाज की मांगी हमारे प्रवक्ता ने कहा है हमको ही मालू हुआ है कि दो दिन ये तिन दिन उनके मौत साइद हो चुकी थी तब डिक्लियर किया गया था और फिर मेटकल बुलेटिन कभी इससु नहीं किया गया बड़े आदमी थे बड़े नेता थे और आखिर छिपा के क्यों रखा अगर ये बात आई है प्रवलिक डोमेन में तो इसकी जाज होनी चाहिए नहाईक जाज हो तो अच्छा है इस बीच नितीश ने ट्विटर के जरीए चिराग पर निशाना साधा और कहा कि जिने सब कुछ विरासत में हासिल हुआ है उन्हें कर्म वीरों के कप के बारे में क्या पता चिराग ने नितीश और मांजी पर परटवार करने में तेरी नहीं की वाउन बनेगा मुख्य मंत्री का काफिला आज मध्यपुरा में है तो चलिए शुरू करते हैं मध्यपुरा से एबीपी नियूज का विशिश कारिकरब वार परटवा जिहाँ तो आज मध्यपुरा में हैं ये वही मध्यपुरा है जहां से कई बड़े राजनेता हुए जिन्होंने भारत के फलक पर ना सिर्श इलाके का नाम रोशन किया बलकि आज भी उनकी चर्चा होती है इतिहास के पन्नों में बात हर बुद्दे की होगी उसे पहले मेरे साथ जो यहाँ पर नेता जुड़ चुके हैं मैं बारी बारी से उनसे आपका परचे करवा दू भारतिय जन्ता पार्टी से स्वदेश कुमार हमारे साथ हैं जेडियू के नेता है बिजेंद रियादो बहुत बहुत स्वागत आपका आजेडी से आलो कुमार मुन्ना हैं बहुत बहुत स्वागत आपका जाप से अशोक कुमार यादब हैं बहुत स्वागत लजेपी के नेता है दिनेश पासवान आपका भी बहुत स्वागत है और सीपी आई से प्रमोज पर्माकर्ट है आप सभी नेताओं से मैं बा स्टिगत तालोचना कर रहे हैं तो मैं क्या कह सकता हूँ. क्या आप लोग मॉलिक सत्थियों से इस बार विहार में जनता का ध्यान भटका रहे हैं? ये आरोप्ञाप पर विपक्ष लगा रहा है. आज भी इस विहार में फिकास के मुद्धे पर चुना हो रहा है. और लगातार NDA की जो सरकार है चाहे वो दिल्ली में नरेंद मोदी के नेत्रित में सरकार हो वो सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास के साथ चल रही है और इस विहार में नया के साथ विकास की जो यात्रा 2005 में शुरू ही है वो अब तक लगातार चल रही है और आज बिहार बदल रहा है नितिस्कुमार की नेतरत में, गाउंग की सरकें बनी है, गलियां बनी है, लोगों को रोजगार मिला है, लोगों का जीवन असर उठा है, और सब हम गभाह हैं कि आज बिहार में विकास हो रहा है. तो मैं आपका स्वागत करता हूँ कि आप मेरे वगल में जद्यू के ही जिस से कसम कस होते रहता है चुनाव से पहले और चुनाव से ने तरह चाहर चले गए लगता है उपन्दरा साल वहते पहले गए उस पहले पहले गए हैं जो यह फीक आलग हंड़े लिकिन यहां जहां तक 15 साल की बात है तो यह एक जुमला है और मजा के भाइव देश का पहला परदान मंत्री जो फौट साल में अपनी उपलब भी नहीं गिना रहा है देश का पहला मुख मंत्री जो 15 साल मुख मंत्री रहते हुए ना भरष्टाचार के मुद्दा पर ना प्राद के पर ना बिरुद्गारी ना मनला सिक्षा स्वास के मुद्दा पर बात कर रहा है और और 15 साल की बात कर आप देखिए आप देखिए अभी जिहार कि शिची जाब लेता हूं पहले इंसे आप अपने 15 साल का रिपोर्ट काड क्यों नहीं दे रहें जनता को यह कह रहे हैं कि पहले तो मैं आउडियंस में जो तमाम लोग हैं जैदी आप कुछ सुनना चाहेंगे तो सुनिये अथवा ताली बजाते रहेंगे सवाल अब सुनिये भाए सुनना है तो सुनिये बोलिया ना 15 साल से सुना रहे हैं आप लोग बोलिये 15 साल 15 साल का जो सासन है 15 साल में जो काम हुआ है कुछ नहीं हुआ ये सरजमीन पर है किताब में नहीं है किताब में जो लिखते हैं वो नहीं जो 15 साल में सरक का जाल बिछाया गया घर घर में बिजली का खंभा करा गया गया सारा नीती बनी पोसा की योजना चली छात्रवीती योजना चला सारे चीज आज यहां बैठे सुना जाए जनता से इतना विरोध फिर क्यों है यहाँ पर इतने लोग जो नामे हाथ हिला रहे हैं क्यों इतना काम हुआ है ची नहीं बताईए क्या बताए उन्होंने गिना दी है कि बहुत काम हुआ है गलत है दूस प्रशार है सरकार के खिलाब की काम नहीं हुआ मधेपुरा विश्विद्याले मुख्याले में आप लोग खरे हैं बेहतर होगा हमारे भाई बिजेंद्र ज्यादादी आप से आगरेख किया है आप सुनना चाहते हैं तो ताली को कम कर देंगे तो बेहतरीन होगा कि आप सुन पाएंगे हम आप ABP के परिवार के लोगों से कहना चाहते हैं पहले कि अभी RJD के आलोक मर मुना ने कुछ कहा कि जद्यू के लोग किनारे हो गए हमारा सुझाव था RJD के लोग यहाँ है और इनके साथ ही वहाँ है इनको एक साथ कर देते तो बेहतर होता इनके साथ है अब आप यह कहना चाह रहे है कि RJD और वीजेपी से यह कहना चाहरे है कि आप को एक कर देता IR jD to एक कर देते चुकिए गठभन्धन है यह और यह देख रहा है कि आप जगह एक कि आहरे जगह आपने बड़ दिया काम कुछ नहीं हुआ है पिहार में काम इसलिए नहीं हुआ पिहार में केबल चुनाओं के समय में अच्छे अच्छे वादे करके जंता के साथ साथ इन जुबाओं को ठकते रहे न पंदरा सालों में काम नहीं हुआ कि इसके पहले जो लालु जी वाला पंदरा साल ता उसमें भी काम नहीं हुआ ना पंद्रह साल पहले काम हुआ ना पंद्रह साल आप ही काम हुआ नबे से लेकर के 2020 सा कोई काम नहीं हुआ कोई काम नहीं हुआ जंता के लिए मैं आता हूँ आपके पर देखिए लोक तंत्र का या महापर्व है और इस महापर्व में यह तै हो चुका है कि नितीज कुमार की निकंबी सरकार जाएगी और तेजस्वी की सरकार आएगी बिहार में बिहार में परिवर्तन की बयार बह रही है इसलिए कि नितीज कुमार का साथ निश्य कार्ड करम टाइम टाइम फिस हो गया बिहार में एक भी उद्योग नहीं लगे लेकिन भरस्टा चार और अपराद उद्योग का रूप ले लिया ये आरोप लगा रहे हैं एलजेपी के नेसा भी मेरे साथ हैं एलजेपी क्या वाकई में कोई वैचारी को उद्दे पर चुनाव लड़ाई है या सिर्फ आप लोग जेडियू का खेल खराब कर रहे हैं एक्चुवल में मैं एबेपी परिवार को पुरे मधिप्रा की जनता के ओर से धन्यवाद देता हूँ आपने जो बुलाया एक्चुवल में जद्यू जद्यू के रहते हुए बिहार में कोई काम नहीं हुआ क्योंकि हम लोग केंद्र में थे और हमारे जद्यू जो है हम लोगों का 2014 में बीजेपी के साथ गंडवंदन था और जद्यू महाँ गंडवंदन में एक बात मुझे बताईए मुझे थोड़ा समझाईए जनता भी समझना चाहेगी मेरे ख्याल से कि खेल क्या है यह थे बीजेपी और जड्यू साथ में हैं आप तो मैं बताना चाहूंगा जब जद्यू 2014 में महांधवंदन के साथ थे बिकास के मुद्दे पेचल लिए थे साथ निश्चा महांधवंदन में तयकि ए थे बीजेपी में आके नहीं लागु इस समय Crush काम इस समय में किये अगर महागटबंदन में भी काम नहीं हुआ जो जद्यू अकेले अपने किम अपने बल्बूते पे भी काम नहीं कर पाई लेकिन यह जो फ्रेंडिली मुकाबला है दिपक इस पर लोग बहुत तंस कस रहे हैं कि दर असल परदे के पीछे सेट है सब मामला बी किड्नी लीवर गुर्दा पे कोई ना ले दिल चीर के देख तेरा ही नाम होगा तेरी वफा तेरी सदा तेरा पयाम होगा तु मेरा राम होगा दिल चीर के देख तेरा ही नाम होगा लेकिन लेकिन जनता क्या कर रहे यह सो सुनेगा दो दिल मिलने है मगार चुपके चुपके सबको हो रही है सबको हो रही है यह ख़बर चुपके चुपके क्या खेल चल रहा है यहां सा शुरू कर रहा हूं वहां तक हूंगा बोलिए सबसे पहरी बात मैं आपको युवा राजत के तरब से आपका स्वागत करना चाहता हूं लालू जादब अगर है तो हिंदिस्तान में सभी की राजी चलती है लालू जादब नहीं तो किसी की राजी तिक नहीं एक मुखमंतरी के लिए एक तेज़स्वी के लिए 30 लिए लगातार के सालों से इंतजार कर रहें नोंक्री का लेकिन वालतकार के मुझे पहें या जरज़र रोज के मुझे पहे या यह गुंडागर्दी के मुझे पहे कि निजी करन के मुदे पोई तमास रोजगार को चुपच करा सिख्षा को चुपच करा आज काते हैं आइसक्रीम खिलाएंगे बहुत रोजगार देंगे कोरो नम कहा तो कोरोनाम सी पपुया दवाते हैं और नेता नहीं आते हैं कोई नहीं आया कोई नहीं सर हम लोग 2012 में एस्टीटी पास किये हैं और लगातार अनभरत पटना में धरना परदर्शन करते आ रहे हैं लेकिन नितिश कुमार की सरकार एकत्तर हजार सीट रित रहते हुए भी एक भी स्कूल में एक सिप्षकों की बहाली नहीं कर रही हैं और हम लोग दरदर की ठोकर खा रहे हैं कोण है भी पर्श के में पूछना काते हैं आइक मत पकड़ ये दूर से माधेपुरा की जनता सवाल पूछ रहे हैं ये बेरोजगारी 2011 में सीटेट और 2014 में बिय एससी का जो परिचा हुआ आज तक इस परिचा में कोई भी परिचा परती होगता का किलियर हुआ परिचा भी लगता है 500 रूप्या एक हैज्यार रूपया, अगर तेस्वी सरकार होगा, तो फचास रूपया में ही फार्म बरा देगा, कोई भी परती होकता है, परिच्छा होगा कि यह यह बीनम्यू के धर्ती पे खरा हूं 2019 में पैट 2009 परिक्षा हुई इतनी बड़ी धांदली हुई इत पैट 2009 की इतनी बड़ी धांदली हुई मैं राजभवन दो बार चिठी लिच चुका हूं और विस्विद्याला यहां दवा दिया जाता है कोई सुनभाई नहीं हु के बाद भी नहीं सुनती है 2000 अगार के बाद अभी तक जितने भी है उतकर मित है स्कुल बना है उसमें एक भी सिक नहीं है बच्चे वैसा भी लग रहे हैं देचर देचर के कमेंगे दूजार 2014 में जो एससी का एक्जाम हुआ था उसका क्या प्रोसेस है हमको आप जद्यू लग रहे हैं उनसे मैं थोड़ा सांत रखने के लिए कहूंगा और मेरा ये सवाल है मोजी जी से कि वह एक प्रधार मंतरी होने के बाबुजीद भी यह ऐसा क्या आकाल पड़ गया कि उनको छपरा में आकर कि एक युवा नेता पर तंज कसना फरा वो बोल रहे हैं कि जंग को है स्थापना अधर निये जिसरी राधस सुप्रीमों लालु परसाद यादब ने किया ईसडिम लालु परसाद याद़ में दिया मैं अप बता दू है आप जो आये हैं मैं इस वी रोजगार हूँ मैं आप से यह तर दर चाहोंगा कि यह उनके पास कोई जबाब है वो हमको जबाब दे सकते हैं जिप 15 15 साल जो बोले काम नहीं हुआ है पप्पू यादब के रिजैन में यह उटके जारे से बंगाल और पपू यादब जी पूहां सेंट्रल हाउस में भी बोले थे अगर यहां नहीं बनेगा तो हम आतमदा कर लेंगे हमें पपू यादब न हम जीतने भी नेता है सब चोड़ है पपू यादब के लागा सब बड़े बड़े वादेख आगे चुना के समय में अभी एक मिलेट एक मिलेट एक मिलेट समय नहीं अभी हम दो किलो मिटर रोट से चल करका रहे हैं देखिए हमारा हम आप यह कह रहे हैं कि बीजेपी नितीज ने बीहार को बड़ाल कर दिया मैं नितीज कुमार से पूछना साहता हूं के पंदराव का हिसाब मांगता है अपना हिसाब पंदराव साल का तो जनता हिसाब मांग रही है तो सिंगेश्वार नाद भगवान की नगरी मध्यपूरा में आप सभी लोग का बहुत-बहुत स्वागत हैं और अब वार पर टवार की शुरुवात एक बार फिर तो लोगों से बाचीत होगी इनके सवाल भी हम लेंगे लेकिन जब मैं मध्यपूरा पहुचा हूँ मैंने अपनी आँखों से क्या देखा मुझे यहाँ पर क्या समस्याय नजर आई या फिर मध्यपूरा की पहचान क्या है अगर पूरे भारत में मैं बताना चाहूँ मध्यपूरा के बारे में एक रिपोर्ट देखिए उसके बाद हमें आसे चर्चा के शुरुआत करते हैं इस वक्त हम मध्यपुरा में मौझूद हैं और ये बाबा भोले नाथ की नगरी है मेरे पीछे जो आप मंदिर देख रहे हैं सिंगेश्वरस्थान दूर दरासे लोग यहां पर दर्शन करने के लिए आते हैं भागवान से आशिरवाद लेने के लिए आते हैं और तीपक चुकी बाबा भोले की नगरी है तो कुछ तो होना चाहिए उन परेगीत मध्यपूरा के मुख्य चौराहे पर खड़ा हूँ आप मेरे पीछे जो मूर्ती देख रहे हैं भुपेंद्र नारायन मंडल इनकी मूर्ती है और ये मुख्य चौराहा है शहर का मैं आपको बता दू कि मध्यपूरा सामाजिक नियाय का केंद्र बिंदू रहा आजादी के बाद से देश के कई नामचीन नेताओं की करमस्थली रही है लोहिया, करपूरी ठाकूर, मधू लीमे जैसे बड़े नेताओं की करमस्थली रही है यही नहीं समाजिक नियाय के प्रनेता और समाजबादी नेता भुपेंद्र बाबू की भी करमस्थली रही है इतनी समर्द ये भूमी राजनीती के लिहाद से, राजनीतिक सोच के लोगों के लिहाद से लेकिन हाल बदहाल है, शहरी इलाकों में, ग्रामीन इलाकों को तो आप छोड़ दीजिए शेहरी इलाकों में भी सडकें दुरुस्त नहीं हैं, बहुत बड़ी दिक्कत यहां पर है, सडकों खोले कर इसके अलावा मैं आपको बता दू, पीने का साप पानी लोगों को मैसर नहीं है गंदा पानी नलों से आता है, बिजली की भी दिक्कत है, अस्थानिय लोग का यह कहना है कि जिस तरह के दावे सरकार में बैठे लोग करते हैं, उस तरह से इन्हें बिजली की आपूर्ती नहीं हो पाती है यह तमाम बड़े सवालात, जिनका जबाब हम लोग ढूंड रहे हैं और यह रिपोर्ट जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें एक खास बात मैं आपको और बता दू कि ट्रेन से बहुत अच्छी कनेक्टिविटी ना होने की वज़े से भी इलाके के लोग बहुत ज़्यादा परिशान है तो सवाल यही कि समाजिक नियाए कि इतने परनेता, इतने बड़े बड़े नेता जिस धरती से हुए, आज उसका हाल क्या है मैं जनता के पास सीधे पहुच रहा हूँ, उनके सवाल होंगे और नेताओं से हम जवाब लेंगे, यहां से शुरू कर रहा हूँ, छोटे-छोटे में, फटा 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 मध्यपुडा का मुख मुद्दा है, चल जमाओ, यहां का मुख मुद्दा है, चल जमाओ, अभी अगर वर्टा का महना हो, तो तूरंट वाइक डोट पर पानी लग जाता हूँ, सवाल जवाम नेता देंगे, शुक्षा, स्वास, रोजगार, विरोजगारी, यह अहम फेल के पीछे पूरा देश का परधानमंत्री लगा हूँ, इस नेता का है, पता चलता है, तेजर अपता, तेजर स्विस्ट सरकार, जैसे दूद में निमूर डालने से दाही फट जाता है, उसी तरह निकिस्कुमार फट चुका है, इसलिए अब की बार युवा सरकार, मेरा सवाल है, कोरोना का समय है, थोड़ा सोशल डिस्टन्सी का भी खाल रखे, मेरा सवाल भाजपा के नेता से है, कि मोदी दी दूरा चोदा में आए थे, तो बोले थे, मोतियारी के चीनी मिल में, चीनी का उद्धिकार खना खोल के वहीं चाय पियेंगे, और सरम नहीं कि आदर्न ये परधान मंतरी ने जो कहा था, कि दो करोर नुकरी साल में देंगे, क्या दो करोर नुकरी मिला आप लोग को? मेरा सवाल जदीयों के नेता से है, उनोंने बोले कि आप बिजली देने का काम की है, लेकिन उसका यूनिट पूछे कितना रुपे यूनिट उठता है, सात रुपे यूनिट उठता है, सबसे महगाई चरम सिमा पर आ गई यहाँ पर बोलिया, बोलिए मोधी जी को यहार सरकार के नितीज कुमार और मोधी देश के परधान मंत्री इतने बेशरम हो गया है इनको पुराने वाते पीछे भी लोग को बोलने दीजे मैं आता हूँ एक जरह उथर पुछे बोलने दीजे वह गमशे में जो एक सच्छन एक रड़ रुके धकामुकी मत सर मधेपुरा की जनता ने सबको देख लिया है एक दस साल से हैं एक बहुत पहले से हैं किसी को किसी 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 ऐसे को और सल देना चाहिए जो मधेपुरा के सपने को साकार करें माई को कोई ने चीन नेगा और ठकामुकी ने सोशल डिसंस या ठाल रखिये वरना मैं कारिकम समाप कर दूँगा करोना का समय पीछे चलिए पीछे चलिए ठकामुकी ने सर मैं यह पूछना चाहता हूँ मोदी जीसे आये तो बोले था कि बिहार की युवा को हम रोच- युवानी और पानी का क्या हुआ और युवा का दमानी का क्या हुआ यह पूजना चाहते हैं मोदी जिस्ते एक मिनेट और एक सबाल एक सबाल एक गरीव एक गरीव के बच्चे के पिछे 20 हलीकप्टर क्यों कॉड़ोनाकाल में हलीकप्टर कहा था जब गरीव अब लोग तो आग दस साल से सिख्वान इपिर श्याद का मुकी मत किजिए बारी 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 से पनी बात रखें ना अब का मुकी क्यों कर रहे हैं बारी बारी से अपनी बात रखें पीजे चलिए देखें एक जो बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है बीजे पी और जेडियू दोनों से ये सवाल है बेरोजगारी एक बड़ा मुद्धा है जनता है हाँ पर क्या रही है जो उमीदे थी कि आप लोग नौकरी देंगे ऐसा हो नहीं पाया निश्चित रूप से लगाता रोजगार की बात हो रही है आज कोसल विकास की बात हो रही है आज युबाओं को हुनरमंद बनाने की बात हो रही है आज आज आत्म निरभार भारत बनाने की बात हो रही है आज आज आत्म निरभार भारत बनाने की बात हो रही है और ताकि लेकिन तेजस्वी आदब तो दस लाग सरकारी नोकरी की बात कर रहे हैं आप आत्म निर्भार और सारी जो बाते कह रहे हैं कि मतलब खुद की नोकरी कीजिए आप अपने आपको इतना सक्षम बनाएगे लेकिन ये तेजस्वी आदब जो साथी सवाल किया है, सवाल का जवाब सुनना चाहेगे तम न, सिर्फ सुनिए, सवाल करेंगे, उसका जवाब ने सुनेंगे मध्यपुरा समाजबात की धर्ती है, उनिश्वा बावन में आचार जेवी क्रिप्नानी सांसद हुए, फिर बाबु विपन नायन मंडल हुए, बाबु बीपी मंडल हुए, मान्ये लालु प्रसाद जी हुए, सरद यादव जैसे हुए, युबा के दिल के धरकन पपु गुमार जी, सात लाख लोगों को रोजगार दिया, विभिन छेत्रों में, बिहार के तमाम विद्याले, इसकूल जोपरी में चलता था, पक्का का मकान बना, अस्पताल में कुछ नहीं था, उसको बनाने का काम किया, ये बात नहीं है, अभी लोग ये कहे, तुनान जाए, अब सरकार के तरफ से अपनी बात रख रहे हैं, माईगी चीन ली जेगा, उसके से काम चलेगा, देखिए, जो लोग यहां है, उनके मान सिक्ता, उनकी मान सिक्ता को आप जान रहे हैं, अजीब भी डंबना है, कि विभिद्याले परिसर के सामने में, आपका ये कार्टकरम चल रहा है, और कुछ लोगों को लालू जी के दौरा, पंदरा साल में विकास नजर नहीं आ रहा है, आपको बहें बता हूँ, कई बिस्विद्याल है, ठिक्ता के चेतर में कई बिस्विद्याल है, आतर दिया नेता लालू परसाज जादव जी ने दिया है, वो समाजिक न तो जब इस्तना काम हुआ है आर्जेडी वाले भी कह रहे हैं जेडियू बीजेपी वाले भी कह रहे हैं तो आप यहां क्या बात करें कि अब अपने कहा है कि यह समाजिक न्याय की धर्ती है हमें लगता है कि आपने इस धर्ती को पहचाना है इसके लिए आपको आपके पूर पहला है जो एक दूसरे को गाली दे रहे हैं ऊकली देंग गरी देंगे दूसरी अडह सच्ट मेस्ना हर नहीं कहिसे नेगता बिल्कुल बिल्कुल मोधी जी और नितीश जी के सभी वादे छलावा सावित हुआ महा गटबंधन आधरणिये नेता लालू प्रसाजादब ने समाजिक न्याई के रास्ते गडीब गुर्बा सोसित प्रित को मुँ में आवाज दिया समान्ता दिया सत्ता में भागीदारी दिया मैं कहना चाहूंगा अरसे बाद यह चुनाब जाती और संप्रदाई के अधार पर नहीं हो रहा है यह चुनाब मुद्य अधारित हो रहा है क्या जाती के अधार पर चुनाव नहीं हो रहा है जाती के अधार पर चुनाव नहीं हो रहा है कर्ज के अधार पर चुनाँ होना चाहिए विकास के मुद्धा पे मैं बताना चाहता हूं आप लोगों को अगर लालू जी ने विकास चेया 15 साल में तो लालू जी की सब्सक्रा इस pocket अगर डियोत हैं तो फिर लागे नहीं है यह चुनावी रैली नहीं है पीछे चलिए पीछे चलिए सोशल डिस्टंसिंगा ख्याल रखिए देखिए युवा लोग का एक मुद्दा हम देखे है तो अनुशासित हो के बात किजेंगे यह रैली थोड़ी है यह कुछ उनावी रैली हो रही है क्या कि घंडा बैनर पोश्टर आप लोग वह ऐसा कर रहे हैं क्या फाइदा होगा जब बेरोजगारी पर बात हो रही है सुनिएगा आरे चुनाओं के बदला में आरे भीकास के बदला में अब्या पार होगा नेता जी तचुनावी भवर कैसे पार होगा नेता जी और क्या क्या ना है असालक का हालत जर जार होगा नेता जी तचुनावी भावरा कई से पार होगा नेता जी और एक लाई जो जो मुख्य जो अरोप लगा रहे हैं पीजेपी वाले मैं उनकी तरफ से कह रहा हूं यह चीज़ आरजेडी वाले जो अरोप लगा रहे हैं नल जल योजना नाला जल योजना है पूरा सहर पानी पानी हो जाए रहे बेरी बेरी खाली सिला न्यास भाईया होता है और मधे पूरा में खाली बेमानी हो जाए रहे जंता से धोखा बार बार होगा नेता जी क्या जंता से धोखा होता है आप लोग के पास आता हूं मंच से नीचे रहिए पीछे चलिए घुंडा करती बत किजिए पीछे चलिए जांती बना कर रखिए करोना का समय है ऐसे नहीं होगा अरे क्यों जान दे रहो भाई क्यों जान दे रहो आराम से रहो आराम से अपनी बात रखो ना अरे का अरे चाहता अपको पता है ना कोवीट का समय है तो अधा है मंच पे मत चड़िये मैं आप ते रिक्वेस्ट कर रहा हूं मंच पे मच अधी मच अपनी सात रखी है हकामों कीमत किजिए अनुशासित रखे बोलने दिजैना उनको बोला है ड़ीधना इस हैं अधित्ने हैं जूंद्र फिश्वारेट десят जोड़े झार्द जिन्दा बाद लाल। अरे मायक अई पैसे नहीं होगा, पीछे चलिए पीशे चलिए इसे होगा अलहांगा मानी, बदमाशी मत किजिए इन लोगों को भोलने ठीज़ेँ, ये और इसे क्या होगा क्यों करद्रिंद भॉइया फूरी शांती रख लो तोरी शांती रख लोग ना अरब आप लोग आप लोग आपो फिज़ गेसे कि रिखत लिखत लिए कि अच्छा एक बात है एक बात बताईये चांट संस्कार हो का बढ़न पुरा का कि यहां कारिक्रम हमें दो क्यों हलांगा मां कर रहे हो बोला इसे नहीं ऐसे भाइस नहीं हो पाई भी सोशल डिस्टंसिंगा ख्याल रखिए जो हलांगा मां करेगा मैं उधर नहीं आऊंगा हलांगा मत किजिए पीछे चलिए अरो मैं सब के पास आऊंगा भईया भोलतो रहा हूं समझे ना थोड़ा सा कि रैली तोड़ी है तो बिहार के मदे पूरा से आप देख रहे हैं वार पलट वार लाइब और आपको मैं बता कि चुनाभी सरकर्मी तो है इस बिहार में लेकिन यहां का सबसे बढ़ाते हुआ यानि छट उसकी भी फिजाओं में खुश्वू आने लगी यह तो दीपाग एक छोटा सा छट का की सुनाएंगे यहां से आप लोग सुनिए उसके मैं चर्चा के शुरुवात करते हैं जी केरावाके पाथ पाराओं वेल linking के जूँटे धिभी ढ़र के जूँटे रख़ेल और ज हुद फोका देलो चकशन वाराती, यहां से जूँटे जूँटे हम इन दोनों सत्ता पक्स और विपक्स के इन्यताओं से पूछना चाहते हैं जब देश में बिहार में आपता और वीपता आती हैं तब ये लोग कहां गुज़ा पे अभी के दिन में ये लोग सिर्फ बोट इसलिए लेने के लिए आते हैं कि हम पास साल जीत के एसी में सोय र सरकार है अब की बार परिवर्तन होना जरूरी है बियार में इवाओं की सरकार तेस्टाजस्वें की सरकार शराथ बंडी का कोई फ़ाईदा नहीं है पहली बात ये है सर हमारे यहां जो दारू कहीं बाहर से आ रहा है गाईने का त्याक्स हमारे यहां से बाहर जा दोहरा दोहरा जटका है मतलब एक तरह रेवेन्यू लॉस दूसरी तरह धड़ले से शराब की विक्री गलब तरीके से हो रही है या रूप लगा रहे हैं हम नितीज गुमार की निताने करते हैं कि जो आप सराबंदी किया है यह पुर्ण पर सराबंदी नहीं हुआ है यह लोगों की अपनी व्यक्तिगत रहे है जिन लोगों ने अपनी बात रखी है तो फिलहार वार परटबार में मधेपूरा से इतना ही आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यबाद और कल हमारी मुलाकात होगी अररिया की चंता से शाम सारे 6 बजे ज़रूर देखेगा वार परटबार लाइफ अररिया से आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यबाद इस चर्चा में हिस्सा लेने करें थैंक्यू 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 झाल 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 झाल